WhatsApp message not sending problem या फिर दोस्तों WhatsApp के ऊपर आप जो यहाँ पे किसी को मैसेज कर रहे हो तो यहाँ पे आपका मैसेज फॉरवर्ड नहीं हो रहा है और यहाँ पे किसी का मैसेज आपको नहीं आ रहा है। तो यदि आपको ये <clears throat> प्रॉब्लम देखने को मिल रही है अभी के टाइम पे WhatsApp के ऊपर, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहना, बिल्कुल सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। आज मैं आपको बता देता हूँ WhatsApp यहाँ पे क्या हो गया WhatsApp को और WhatsApp का ये प्रॉब्लम किस तरीके से सॉल्व करना है आज मैं आपको बताऊँगा। आपके पास चाहे कोई सा भी मोबाइल हो, Redmi, Vivo, Oppo, Samsung, Poco, तो इस वीडियो को देख के आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। अगर आपका WhatsApp के ऊपर मैसेज नहीं जा रहा है तो यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ, आप अपनी WhatsApp की एप्लीकेशन को डिलीट मत करना, पूरे आपके चैट्स डिलीट हो जाएंगे। उसके लिए सबसे पहले आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग्स ओपन करनी होती है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऐप्स में जाना होता है और ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे ऊपर सर्च बार आएगा, नीचे बहुत सारा ऐप आएगा आपका मोबाइल का। तो यहाँ पे सिंपल आपको अपना यहाँ पे WhatsApp को ढूंढ लेना है या फिर ऊपर सर्च कर लो WhatsApp, तो ऊपर आ जाएगा WhatsApp, तो ओपन करना है। तो ध्यान में रहिए, आपको यहाँ पे स्टोरेज स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे क्लियर डाटा या फिर क्लियर कैच नहीं करना है अपने WhatsApp का। आपका WhatsApp को डिलीट भी नहीं करना है, इससे कुछ भी नहीं होने वाला, ये सर्वर डाउन है, ठीक है। उसके लिए जस्ट क्या करना होगा, मोबाइल डाटा के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपना डाटा को यहाँ से टर्न ऑफ करके इसको यहाँ से टर्न ऑन कर देना है सिंपली, और इसका बैकग्राउंड डाटा को भी यहाँ से टर्न ऑफ करके इसको भी टर्न ऑफ कर देना है, टर्न ऑन कर देना है। उसके बाद आप सभी को प्ले स्टोर को ओपन करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है WhatsApp. अब देखो यहाँ पे सर्च कर लो WhatsApp, तो WhatsApp के ऊपर आपको एक अपडेट देखने को मिल जाएगा। फटाफट से WhatsApp को प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है आपको, ठीक है। आप अपने यहाँ पे जो है WhatsApp को प्ले स्टोर से अपडेट कर लो, ठीक है। अपने WhatsApp की एप्लीकेशन को यहाँ देखो प्ले स्टोर ओपन करके आप जो यहाँ पे प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे देखो मैंने WhatsApp सर्च कर लिया है और अपडेट करके यहाँ से ओपन करना है और यहाँ से आप जो है मैसेज कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो जैसे ही WhatsApp को अपडेट करोगे तो आपका मैसेज जाना स्टार्ट हो जाएगा, आपका WhatsApp ठीक हो जाएगा। अगर आपका फिर भी मैसेज फॉरवर्ड नहीं हो रहा है तो थोड़ा आपको वेट करना है। ये काम करने के बाद दोस्तों तुरंत नहीं होता है, एक दो तीन मिनट के बाद ये काम करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और WhatsApp का सर्वर डाउन है, ठीक है। अगर फिर भी आपका मैसेज सेंड नहीं होता है तो घबराने की कोई बात नहीं है, मैं आपको मेरी गारंटी देता हूँ ये WhatsApp का सर्वर डाउन के कारण कभी कभी मैसेज नहीं जाता। ये आपके साथ नहीं, बहुत सारे लोगों के साथ इशू होता है, लेकिन आपको थोड़ा सब्र करना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। WhatsApp को अपडेट कर लो, WhatsApp को डिलीट मत करना, पूरे चैट डिलीट हो जाएंगे, ठीक है। ये सर्वर डाउन के कारण से होता है। WhatsApp लाखों करोड़ों लोग यूज़ करते हैं तो कभी कभी इनके सर्वर में प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। अभी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर।